नमस्कार मेरे सभी प्यारे साथियों को। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है Sailing to Byzantium और ये पोम किसने लिखी है? ये लिखी है विलियम बटलर ईट्स ने। William Butler Yeats Irish poet हैं और इनको 1923 में क्या मिला है? नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है। तो इनसे रिलेटेड आज हम इनके जो पोम है Sailing to Byzantium, इससे रिलेटेड यहाँ पे MCQs हम डिस्कस करेंगे और पूरी पोम को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, इसकी थीम और मेन मेन पॉइंट्स जो WB Yeats के बारे में है वो। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। इसमें देखिए आप पहले नंबर पे आप देख सकते हैं Sailing to Byzantium is a poem by William Butler Yeats. तो विलियम बटलर ईट्स के द्वारा लिखी गई एक कविता है ये। First published in 1928 collection the Tower. तो टावर करके एक पोइट्री कलेक्शन है, उसमें ये पब्लिश हो रखी है। कब पब्लिश हो रखी है? 1928 में पब्लिश हो रखी है, ये आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन ये बन सकता है Sailing to Byzantium, when was Sailing to Byzantium first published? तो आप आंसर देंगे इसमें 1928। और कौन से पोइट्री कलेक्शन में इसको पब्लिश किया गया है? दी टावर करके। अब इसमें आप आगे देख सकते हैं it comprises four stanzas. इसमें कितने स्टेंजाज हैं? फोर स्टेंजाज हैं। यानी कि जो पोएम में जितने भी जो स्टेंज जो वो दिए रहते हैं हमें, उनको स्टेंजा बोले जा बोला जाता है। जैसे कि आप अगर उसकी बात करें प्रोज में तो उसको क्या बोलते हैं, या अन्य जैसे हमें स्टोरीज वगैरह दी रहती हैं तो उसमें हम उसको क्या बोलते हैं, पैराग्राफ बोलते हैं। जैसे यहाँ पे उसको पैराग्राफ ना बोल के क्या बोलेंगे हम उसको, यहाँ पे हम स्टेंजा बोलेंगे, क्योंकि पोम में क्या बोला जाता है, स्टेंजा बोला जाता है। अब इसमें देखिए फोर स्टेंजाज हैं, टोटल स्टेंजा अगर पूछा जाता है तो फोर स्टेंजाज हैं। ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे बन गया। इसके अतिरिक्त बात करें तो ये किस में लिखा गया है इसको, फोर स्टेंजाज इन ओटावा, ओटावा रीमा में लिखा गया है इसको। फोर स्टेंजाज हैं लेकिन किस में है, ओटावा रीमा में है। Each made up of eight lines. तो यानी कि पर स्टेंजा की बात करें तो हर एक स्टेंजा में कितने लाइन हैं, एट लाइन्स हैं। एट लाइन्स में जो लिखा जाता है स्टेंजा उसको क्या बोला जाता है, ओटावा रीमा। हमारा एक क्वेश्चन ये बन जाएगा, eight lines stanza is known as ottava rima. तो एट लाइन का पर स्टेंजा है तो फोर स्टेंजाज हैं। आप देखिए फोर स्टेंजाज, एट इंटू फोर हो गया थर्टी टू। टोटल लाइन्स कितनी होगी हमारी, थर्टी टू लाइन्स हो जाएंगी। अब इसमें आगे देख सकते हैं किसमें लिखा गया है, और जो लाइनें हैं एट लाइन्स हैं वो इयाम्बिक पेंटामीटर में लिखा लिखा गया है। इयाम्बिक पेंटामीटर, इयाम आपने सुना होगा, इयाम किसका जोड़ा होता है? अगर इयाम की बात करें अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड सिलेबल, इयाम में अगर बात करें एक अनस्ट्रेस्ड सिलेबल होता है उसको फॉलो किया जाता है किसके द्वारा, स्ट्रेस्ड सिलेबल के द्वारा। यानी कि पेंटामीटर की बात करें तो इयाम में तो आपके अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड सिलेबल हो गए, तो पेंटामीटर का मतलब होता है पाँच, और कितने हो गए अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस्ड टू ये हो गए, तो यानी कि ये टेन हो गया total, five into ten, five into two ten हो जाएगा, डेकासिलेबिक लाइन हो जाएगी। अब ये क्वेश्चन बनता है डेकासिलेबिक लाइन जो है वो इयाम्बिक लाइन भी हो सकती है, इयाम्बिक पेंटामीटर की अगर बात करें तो, और दूसरे उसकी बात करें तो इयाम का ठीक उल्टा, इसका जस्ट अपोजिट होता है ट्रॉकी। ट्रॉकी में क्या होता है, स्ट्रेस सिलेबल पहले आता है, फिर उसको जो है फॉलो किसके द्वारा किया जाता है, अनस्ट्रेस सिलेबल के द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं, it uses a journey to Byzantium. ये यूज करती है किसका, एक जर्नी, यात्रा का, बाइजेंशियम की। बाइजेंशियम यानी कि यहाँ पे जर्नी कहाँ की है, कॉन्स्टेंटिनोपोल की है। बाइजेंशियम जो जर्नी यहाँ पे दिखाई गई है उसका मतलब किससे है, कॉन्स्टेंटिनोपोल से है, जिसको बोला जाता है कुस्तुनतुनिया करके हिंदी में अगर बोलें तो। एज अ मेटाफर, एक मेटाफर, एक रूपक के रूप में इसका यूज किया गया है। एक स्पिरिचुअल जर्नी है, ये आध्यात्मिक जर्नी है। इट्स एक्सप्लोर्स, यहाँ पे एक्सप्लोर करते हैं his thoughts, अपने विचारों को और अपनी म्यूजिंग्स को, अपनी थिंकिंग यानी कि सोच को, अपने आइडियाज को, ऑन how immortality, कैसे जो है अमरत्व, इमॉर्टलिटी और इसके अलावा art and the human spirit में कन्वर्ज, उसको कैसे बदला जा सकता है, कन्वर्ज किया जा सकता है। नेक्स्ट लाइन देख सकते हैं, through the use of various poetic techniques, in ये जो डिफरेंट टेक्निक यूज कर रखी है इन्होंने पोएटिक टेक्निक्स, ईट्स क्या करते हैं, Yeats sailing to Byzantium describe करती है, जो ईट्स की जो Sailing to Byzantium पोम है वो डिस्क्राइब करती है, वो वर्णन करती है किसका, मेटाफोरिकल जर्नी, एक रूपक यानी कि एक रूप दिया गया है जर्नी को किसका, of a man pursuing his own vision, जो क्या करता है, परसू करता है अपने विजन को, अपनी दृष्टि को खुद फॉलो करता है। कहने का मतलब एक अपना लक्ष्य है उसको फॉलो करने की कोशिश करता है। विजन यानी कि एक क्या हो जाना, लक्ष्य होना, एम होना, तो उसको यहाँ पे परसू करता है, उसको फॉलो करने की कोशिश करता है। अब eternal life as well as his conception of paradise, और इसके साथ साथ बोला एक इटरनल लाइफ के साथ साथ जो उसके अपने कंसेप्शन है किससे रिलेटेड, पैराडाइज से रिलेटेड, स्वर्ग से रिलेटेड। तो ये है बाइजेंशियम से रिलेटेड। यहाँ पे हमने थोड़ा बहुत जाना बाइजेंशियम क्या है। अब बाइजेंशियम लिखी है विलियम बटलर ईट्स ने। इनके अगर लाइफ स्पैन की बात करें, इनका जन्म 13 जून 1865 को इनका जन्म हो रखा है 1865 में। 1865 से रिलेटेड कोई एक घटना आप याद कर सकते हैं। आपके लिए एक हिंट यहाँ पे मैं दे रहा हूँ, आप टी एस एलियट का, टी एस एलियट का जो है आप आ, जो लाइफ स्पान है वो आपको निकालना है। टी एस एलियट का लाइफ स्पान क्या है ये आप बताएंगे, उसके जरिए आपको इसमें कुछ हिंट मिल सकता है इस लाइफ स्पैन को याद करने के लिए। और इसके साथ साथ देखिए 1865 में तो इनका जन्म होता है, 1939 में इनकी डेथ हो जाती है। 1939 को हम कैसे ही कोरिलेट कर सकते हैं, यहाँ से जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है स्टार्ट होता है, द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट होता है।
Was an Irish poet, एक आयरिश पोएट थे ये। आयरिश पोएट की बात आती है तो आयरलैंड के कितने यहाँ पे पोएट और प्ले राइट्स हैं, उसमें आप देख सकते हैं WB Yeats हैं, इसके अलावा सीमस हीनी हैं जिनको 1995 में नोबेल प्राइज़ मिला है। और अगर इनको, इनकी बात करें, WB Yeats को कब मिला था नोबेल प्राइज़? 1923 में। 1923 में WB Yeats को मिला है, 1925 में मिला है जॉर्ज बर्नार्ड शॉ को। तो इसके अलावा ये क्या थे, आयरिश पोएट थे, ड्रामेटिस्ट थे, writer and politician, one of the foremost figure of twentieth century literature. तो ट्वेंटियथ सेंचुरी लिटरेचर के फॉरमोस्ट फिगर के रूप में इनको माना जाता है। ट्वेंटियथ सेंचुरी यानी कि आप कौन सी सेंचुरी से बिलोंग करते हैं, ट्वेंटियथ सेंचुरी, ये भी हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। In the English speaking canon he was driving force behind Irish literary revival. और किससे जुड़े हुए थे ये? आयरिश लिटरेरी रिवाइवल से। इसके साथ साथ बात करें तो ये क्या बने, became a pillar of the Irish literary establishment who helped the, helped to found the Abbey Theatre. और एबे थिएटर को जिसने फाउंड करने में हेल्प की, एबे थिएटर से जुड़े हुए हैं। एबे थिएटर के बारे में अगर बात करें, एबे थिएटर क्या है? एक थिएटर जो WB Yeats ने फाउंड किया था। W B Yeats founded the Irish theatre. Irish theatre को इन्होंने फाउंड किया था, द आयरिश थिएटर को, अलॉन्ग विद जो प्ले राइट थे लेडी ग्रेगरी। बाद में यही थिएटर क्या बना, अगर बात करें आयरिश थिएटर, इसको ये बाद में क्या बना, later became the Abbey Theatre. Abbey Theatre पहले क्या था, द आयरिश थिएटर था, जो कि फाउंड किस किसने किया था इसको, WB Yeats और इनके साथ साथ एक प्ले राइट थी लेडी ग्रेगरी की। नेक्स्ट देख सकते हैं इसमें, इन हिज लेटर ईयर्स, अपने अंत के सालों में इन्होंने सेवा की, two terms as a, as a senator of the Irish Free State, एक सीनेटर के रूप में आयरिश फ्री स्टेट की। अगली अगर उसकी बात करें तो Sailing to Byzantium जो पोम है हमारे पास, इसकी स्टार्टिंग की जो लाइन है that is no country for old man करके ऐसे स्टार्ट होती है, तो इसकी स्टार्टिंग लाइन पूछी जा सकती है, that is no country for old man. तो ये है पोम, ये तो आपने पढ़ी होगी। अब इसके अलावा बात करें, यहाँ पे क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लेते हैं। एक कलेक्शन है, हमारी कोशिश ये है कि अब तक अधिक से अधिक जो है नॉलेज हम शेयर कर सकें इस कविता से रिलेटेड, इस पोम से रिलेटेड। तो यहाँ पे मेन थीम पूछी जा रही है Sailing to Byzantium की, तो मेन थीम इसकी क्या है, the immortality of art. Immortality of art theme क्या है इसकी, इमॉर्टलिटी ऑफ आर्ट है। और इसमें देख सकते हैं आप दी पोएट सेल्स, पोएट क्या करते हैं, यात्रा करते हैं to Byzantium because he can enjoy वो इंजॉय कर सकते थे क्या, enjoy and study the monuments, monuments की जितने भी वहाँ पे स्मारक बने हैं, ऑफ ग्रेट आर्ट, जो महान कलाएं वहाँ पे हैं उनकी। There and his soul can learn singing, वहाँ पे वो सीख सकते थे क्या, singing, learn how to be happy, कैसे खुश रहा जा सकता है और कैसे इमॉर्टल रहा जा सकता है, by studying these works of art. ये जो जितने भी वर्क्स हैं किसके, कला के, इनकी स्टडी करके। तो इसकी थीम जो है इमॉर्टलिटी ऑफ आर्ट है, ये आपको याद रखना है, इतना डिटेल में पूछा नहीं जाएगा। नेक्स्ट देख सकते हैं what type of poem is Sailing to Byzantium. Sailing to Byzantium किस टाइप की पोम है, तो ये एक पोम आप देख सकते हैं ओटावा रिमा में लिखा गया है, एट लाइन की है, एट लाइन का स्टेंजा है और फोर स्टेंजाज इसमें हैं। हमने टोटल बताया, लाइंस भी पूछी जा सकती हैं थर्टी टू लाइन, क्योंकि एक, एक स्टेंजा जो है, एक स्टेंजा में जो है एट लाइन्स हैं, तो फोर में कितने हो जाएंगे, फोर इंटू एट कर लेंगे हम, थर्टी टू हो जाएगा, हमने ऑलरेडी बता रखा है। और इयाम्बिक पेंटामीटर में इसको लिखा गया है। और इसकी राइम स्कीम की बात करें, they use an A B A B A B C C rhyme scheme, A B A B A B, तीन बार A B A B A B करके है, सी सी जो है राइम स्कीम है। और the poem also uses literary device alliteration. तो फिगर ऑफ स्पीच की बात करें तो यहाँ पे एलिट्रेशन का यूज किया गया है, जिसको अनुप्रास अलंकार बोलते हैं, जिसमें लेटर की जो है रिपीटेशन होती है, फर्स्ट लेटर की अगर बात करें तो। What is the Byzantium also known as, Byzantium को और किस नाम से जाना जाता है, तो ईस्टर्न रोमन एम्पायर के नाम से भी इसको जाना जाता है, आप हाईलाइटेड देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ से हम एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। In Yeats poem Sailing to Byzantium, Byzantium refer to, तो ईट्स की जो पोम है Sailing to Byzantium, Byzantium में जो है बाइजेंशियम रेफर करता है किस चीज़ को, ये कॉन्स्टेंटिनोपोल की ओर, कॉन्स्टेंटिनोपल करके दे रखा है यहाँ पे, लेकिन कॉन्स्टेंटिनोपोल ही है ये जिसको बोला जाता है। तो अब देख लीजिएगा स्पेलिंग। दूसरा इसमें अगर स्टार्टिंग से बात करें, ये क्वेश्चन तो थोड़ा सा हमने कलेक्शन में यहाँ बाइजेंशियम से मत, क्या मतलब है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन था, तो हमने इसको यहाँ पे शामिल किया। अब देख सकते हैं क्वेश्चन जो है पहले नंबर का क्वेश्चन है बाइजेंशियम इज, बाइजेंशियम क्या है, तो हम क्वेश्चन आंसर इसमें डिस्कस करेंगे ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए। तो बाइजेंशियम एक मिथिकल सिटी है, एक मिथिकल सिटी है, किस टाइप की सिटी है बाइजेंशियम, मिथिकल सिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, at the end of Sailing to Byzantium the speaker imagines transformation into, तो अंत में जो Sailing to Byzantium है उसके अंत में जो स्पीकर है, जो वक्ता है, इमेजिन करता है ट्रांसफॉर्मेशन किस चीज़ का, किस चीज़ में ट्रांसफॉर्मेशन वो यहाँ पे इमेजिन करता है, तो ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मैकेनिकल बर्ड।
सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। In Sailing to Byzantium the element that death is most associated with. Sailing to Byzantium जो है इसमें जो एलिमेंट है that death is most associated, जो मौत है वो सबसे ज़्यादा किससे एसोसिएटेड है ये पूछा जा रहा है। तो इसमें ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फायर से, अग्नि से जुड़ी हुई है कहने का मतलब है। The tower is named after, जो टावर पोइट्री कलेक्शन है जिसमें इसको पब्लिश किया गया था 1928 में, तो वो किस, वो किसके नाम बात करें is named after, तो किसके नाम नेम्ड आफ्टर ईट्स, तो किसके नाम के बाद उसको रखा गया कहने का मतलब है ईट्स के द्वारा। तो ऑप्शन हमारे पास है यहाँ पे, हमें करेक्ट आंसर बताना है। यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा होम। ईट्स is, ईट्स जो है आयरिश थे, हमने ऑलरेडी इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। और ईट्स के बारे में एक पॉइंट और हमने पहले की वीडियोज में भी बता रखा है, इनको स्लिगो पोएट भी कहा जाता है, स्लिगो पोएट कहा जाता है, ये आप ध्यान रख सकते हैं। 1923 में इनको नोबेल प्राइज मिला है। 1865 में इनका जन्म होता है, 1939 में इनकी डेथ होती है। ये मेन मेन पॉइंट्स हैं जो आपको लर्न करने हैं या याद रखने हैं। आपकी अपनी टेक्निक हो सकती है, आप कैसे भी इनको याद रखिएगा। The direction that spirits would move around the speaker, जो डायरेक्शन है that the spirits would move, जो स्पिरिट है वो मूव कर सकती है अराउंड द स्पीकर, स्पीकर के। In Sailing to Byzantium is in a, तो क्या है उसमें पूछा जा रहा है। तो ये यहाँ पर इसका अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जायर बोला जाएगा। जायर का मतलब होता है एक चक्र, एक कर्व, जिसको बोल सकते हैं, जो एक मूवमेंट होती है, एक घूर्णन गति करके आपने सुना होगा, उसको बोला जाता है जायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप, क्वेश्चन नंबर सेवंथ है, what is the childhood activity that the speaker remembers. अब चाइल्डहुड एक्टिविटी क्या है जिसको जो है स्पीकर रिमेंबर करता है, याद करता है टावर में, तो वो है यहाँ पर अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो फिशिंग हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ है, in the tower the ideal peasant is named. तो आइडियल पीजेंट है उसका क्या नाम है ये पूछा जा रहा है, तो उसका नाम है हेनराहन करके, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, the symbol that Maud Gonne is best associated with, तो मॉड गॉन है वो किससे एसोसिएटेड है ये पूछा जा रहा है, तो मून से आप याद रख सकते हैं, क्योंकि मॉड गॉन कौन थी, इनकी फ्रेंड थी जिनके साथ इनकी फ्रेंडशिप थी। लेकिन बात करें तो ये एक तरफा इनका प्यार था, किसका, WB Yeats का। WB Yeats क्या करते थे, उनसे प्रेम करते थे, बट जब इन्होंने बाद में उनको मैरिज के लिए प्रपोजल भेजे तो उनके द्वारा रिजेक्ट कर दिए गए, क्योंकि और लास्ट में अंततः जो है WB Yeats बहुत परेशान भी होते हैं। आपने सुना होगा, बायोग्राफी अगर पढ़ी होगी तो उसमें आपको पता होगा। तो मॉड गॉन जो है या बेस्ट एसोसिएटेड विद पूछा जाता है मून से, तो आपने सुना होगा चांद तारे तोड़ के लाने की बात होती है, तो वहाँ से आप इसको कंपेयर कर सकते हैं, बहुत ईजिली आप लर्न कर पाएंगे। प्यार में ही ऐसी बातें होती हैं अक्सर। और recurring, reoccurring symbol for womanhood is, reoccurring symbol है वुमेनहुड के लिए कौन सा है ये पूछा जा रहा है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और लेबिरिंथ करके भूल भुलैया जिसको बोला जाता है, या जिसको मेज बोला जाता है, या बोल सकते हैं एक कॉम्प्लिकेशन, उलझन भी बोला जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। रीअकरिंग सिंबल को क्या कहा जाता है, मोटिव कहा जाता है। मोटिव आपने सुना होगा मोटिव करके। नेक्स्ट देखिए, Yeats family was a member of, Yeats की जो फैमिली थी वो मेंबर थी किसकी, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारे पास ए करेक्ट हो जाएगा, दी प्रोटेस्टेंट एसेंडेंसी करके हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आप देख सकते हैं, which Shakespearean character does Yeats compare an irregular to, तो कौन से शेक्सपियरन कैरेक्टर को जो है ये कंपेयर करते हैं इरेगुलर टू फॉलस्टाफ, तो फॉल्स, फॉल्स्टाफ करके आ जाएगा, ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये थे आ, कुछ MCQs जो हमने डिस्कस किए यहाँ पे WB Yeats से रिलेटेड, या उनकी जो पोम थी Sailing to Byzantium. और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको जो है करेगी इस पोम को समझने में, और ज़्यादा आपने ऑलरेडी इसके बारे में नोट्स तो बनाए होंगे, तो एक थोड़ी सी, एक छोटी सी हमारी तरफ से कोशिश थी कि आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचने में थोड़ा बहुत हम अपनी तरफ से दे पाएँ, वो हमने करने की कोशिश की यहाँ पे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you so much.